चंदादीर सुई 24 में आपका स्वाधत है आज मैं अपने किचन में लेफ्ट ओवर आलू से फटा फट कैसे समोसा बता है वो बता रहे हूं इसके लिए मैं एक कप मैदा ली हूं और इस पे दो बड़े चम्मच मैं नयन डाली हूं थोड़ी सी नमग और अजवायन डालके मै एक सॉफ्ट डो बना दिया यह देखिए और अब मैं कि तरफ आती हो फ्रेंड कभी-कभी आलू हमारे घर में बहुत बच जाता है सब्जी बनने के बाद भी तो मैं सोची आज आपको जट पट समोसा की रेस्पी बताओ तो यह देखिए यह हमारे पास तीन आलू है मैं इ पश्करते ग्रेट कर दिए हूँ और इसमें वै तो भी सी अदरक में डाल दी हूँ और यह जीरा धनीया और भी मिर्च को पॉड है वह टाल δी हो फूड़ी सी धन्या पॉर्डर डाल दिए हूँ थो फीजी भी और थोडी सी मिर्चा पॉरiyor और नेक्स्ट मैं इसमें एक हरी मिर्श, दो-तीन किस्मिस और थोड़ी सी यह जरब मसाला पॉडर और एक चमच भर के मैं इसमें जीरा पॉडर लिए हूँ, भुना जीरा पॉडर है, इससे जो आपका समूसा का टेस्ट है, वो बहुत अच्छा होता है, और अब मैं इसमें स मिक्स कर देती हूँ, देखिए, यह समूसा बहुत जल्दी बन जाता और बहुत टेस्टी लगता है, आप इसे कीचन में जरू ट्राई करें, मैं तो अपने बच्चों के लिए इसे बनाती हूँ, देखिए फ्रेड, एक पेड़ा लेके मैं इसे बेल दी हूँ, और अब मै पानी से कट कर जाती हूँ, और इस पे मैं थोड़ी सी ग्रेटेड चीज भी मिला दी हूँ, यह देखिए, और अब चारो तरफ पानी से मैं से सिल कर देती हूँ, यह देखिए, और इसमें मैं अच्छे से अपने स्टफिंग को डाल के यह देखिए, इतना सुन्दर हमारा समूसा बनके तयार है, इसी तरह मैं सब पहले बना लेती हूँ, यह देखिए फ्रेंड, हमारे सारे समूसे को मैं भर चूकी हूँ, और अब मैं इसे गर्म तेल हमारा इधर कड़ाही में हो रहा है, पहले मैं चेक कर लेती हूं कि तेल हमारा गर्म होगा है कि नहीं यह दिखिए तेल हमारा बेलकुल गर्म है अब मैं इसमें अपने समोसे को डाल देती हुआ मैं आपको फ्रेंड एक लहरिया समोसा बना के दिखाती हुआ कि अब साइड में इसमें और इसे ऐसे करके यह देखिए गौड से देखिए गर इसे दोनों को मैं मिला दी हुआ और अबना इसे मेरे पास स्टफिंग बची हुई थी यह देखिए और इसके चारो तरफ में इसे भी अच्छे से यह देखिए हमाही लहरिया समोसा भी बनके त्यार है सारा समोसा को मैं स्टफिंग कर लिए हूँ और इधा देखिए अगे हमारा समोसा सब्सक्राइब कर देती हूँ इसे ना लो-टू-मीडियम फ्लेम पर पता रही हूँ यह देखिए फ्रेंट सारी समोसा हमारी बनके त्यार वे कितनी अच्छी बनी है कितनी क्रिस्पी देखने में भी कितनी सुन्दर यह लग रही है अब मैं इसे प्लेटिंग करके आपको दिखाती है यह देखिए गाइस हमारे कितने अच्छी समोसे कितने क्रिस्पी बनके त्यार है मैं आपको यह देखिए आवास सुना रही हूँ तो आप भी लेफ्ट ओवर आलू से अपने कीचन में जहत्पत समोसा बनाए और इंज्वाए करें अगर आपको हमारी आपको कैसी लगी थाइंक्यू बबाई हैव नाइस डेखिए